रफ़्तार उर्फ दिलिन नायर एक भारतीय रैपर, गीतकार, नर्तक, टीवी व्यक्तित्व और हिंदी और पंजाबी संगीत से जुड़े संगीतकार हैं, जो फिलहाल पानी पत्नी से तलाक लेने के विषय में मीडिया में चर्चा का विषय बने हुए हैं। उन्होंने जून 2022 में अपनी पत्नी कोमल वोहरा से तलाक लेने के लिए अर्जी डाली है। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत एक डांसर के रूप में की थी। उन्होंने 2008 में लील गोलू और यंग अमली, जिसे अब इक्का के नाम से जाना जाता है, के साथ रैप में अपना करियर शुरू किया, गाने रिकॉर्ड किए और उन्हें सोशल साइट्स पर अपलोड किया। धीरे धीरे उन्होंने अपने काम में पकड़ बना ली और आज म्यूजिक इंडस्ट्री पर राज कर रहे हैं। नाम नेम रफ्तार। असली नाम Real Name दिलिन नायर। उपनाम Nick Name Raftaar RAA। जन्मदिन Birthday 16 नवंबर 1988। जन्म स्थान Birth Place तिरुवनंतपुरम, केरल, भारत। उम्र एज चौंतीस साल साल 2022। राशि जोडियक वृश्चिक राशि। नागरिकता सिटीजनशिप भारतीय। गृह नगर होमटाउन तिरुवनंतपुरम, केरल, भारत। धर्म रिलीजन हिंदू धर्म। लंबाई हाइट पाँच फीट सात इंच। वजन वेट बहत्तर किलोग्राम। आंखों का रंग आई कलर भूरा। बालों का रंग हेयर कलर काला। पेशा ऑक्यूपेशन रैपर, गायक, डांसर, गीतकार। पहला गाना डेब्यू सॉन्ग गायन फिल्म ब्रेकवे से बियर बार 2009। शेरा दी कॉम 2011 अंग्रेजी पंजाबी फिल्म। वैवाहिक स्थिति मैरिटल स्टेटस तलाकशुदा। पत्नी का नाम वाइफ नेम कोमल वोहरा। शादी की तारीख मैरिज डेट 1 दिसंबर 2016। तलाक की तारीख डिवोर्स डेट जून 2022 में तलाक की अर्जी। 6 अक्टूबर को तलाक के कागजात पर हस्ताक्षर करेंगे। गाने की फीस सॉन्ग चार्जेस दो से चार लाख गीत भारतीय रुपया। रफ्तार का जन्म एवं शुरुआती जीवन। रफ्तार का जन्म 16 नवंबर 1988 को केरल के तिरुवनंतपुरम में हुआ था। वह केरल में जन्मे मलयाली हैं, जिनके माता-पिता बाद में दिल्ली में बस गए। उनके पिता इंडियन रेलवे में क्लीनर थे और मां टाइपिस्ट थीं। रफ्तार की शादी एवं पत्नी। उन्होंने 1 दिसंबर 2016 में भारतीय टेलीविजन अभिनेता करण वोहरा और कुणाल वोहरा की बहन कोमल वोहरा से शादी की।
वोहरा और रफ्तार के लिए यह पहली नज़र का प्यार था, जब वे 2011 में एक दोस्त के घर मिले थे। उन्होंने पाँच साल की डेटिंग के बाद शादी के बंधन में बंध गए। इसके बाद रफ्तार ने अपने विवाह समारोह से तस्वीरें पोस्ट की और लिखा, मेरी आत्मा से शादी की। रफ्तार का तलाक। रैपर रफ्तार और उनकी पत्नी इंटीरियर डिजाइनर कोमल वोहरा आधिकारिक तौर पर अलग हो रहे हैं। उनकी शादी के छह साल इस साल अक्टूबर में खत्म होने की संभावना है। फिलहाल दोनों ने एक दूसरे को सोशल मीडिया पर अनफॉलो कर दिया है और अपनी तस्वीरें डिलीट कर दी हैं। 2016 में शादी के बंधन में बंधने वाले दंपति पिछले कुछ समय से अलग रह रहे हैं और जो हमने विशेष रूप से इकट्ठा किया है, दोनों ने 2020 में महामारी के समय में तलाक के लिए अर्जी दी, जिसके कारण फाइनल कार्यवाही में देरी हुई। दंपति के करीबी एक सूत्र ने पुष्टि की, महामारी के कारण सब कुछ लेट हो गया। वे 6 अक्टूबर को तलाक के कागजात पर हस्ताक्षर करेंगे। रफ्तार का करियर। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत मैक्स नाम से एक डांसर के रूप में की थी। उन्होंने 2008 में लील गोलू और यंग अमली, जिसे अब इक्का के नाम से जाना जाता है, के साथ अपने रैपिंग करियर की शुरुआत की, गाने रिकॉर्ड किए और उन्हें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपलोड किया। उन्होंने मैक्स और माणिक नाम के एक सहयोगी के साथ डांस इंडिया डांस 2011 में भाग लिया। 2011 में उन्होंने अपने पहले रैप गीत जिंदाबाद के साथ तुरंत प्रसिद्धि प्राप्त की। इसके बाद वह माफिया मुंडीर ग्रुप में शामिल होकर यो यो हनी सिंह के साथ काम करना शुरू कर दिया। लेकिन बाद में रफ्तार माफिया मुंडीर ग्रुप से अलग हो गया। उन्होंने दिल्ली में एक dance trainer the big dance club के रूप में काम किया। रफ्तार ने 2013 में अपना पहला mixtape WTF witness the future release किया। उन्होंने 2013 में सोनाक्षी सिन्हा और सैफ अली खान अभिनीत तमंचे पे डिस्को गीत के साथ बॉलीवुड में शुरुआत की, जो अपने समय का एक प्रमुख हिट गाना बन गया था। साल 2013 में रफ्तार ने मंज मुसिक के साथ अपने गीत स्वैग मेरा देसी को रिलीज करने के बाद लोगों की नज़रों में छा गए थे। साल 2017 में रफ्तार ने बंगाली म्यूजिक इंडस्ट्री में फिल्म वन के माध्यम से शुरुआत की, जिसमें गायक विशाल ददलानी और रफ्तार दोनों गायक शामिल थे। Raftaar reality show MTV Roadies का गैंग लीडर है। साथ ही वह एमटीवी हसल और डांस इंडिया डांस के जजों में से एक हैं।
रफ्तार के विवाद। फ़िल्म फगली में ट्रैक को लेकर उनका यो यो हनी सिंह के साथ झगड़ा हुआ था, क्योंकि रफ्तार ने दावा किया था कि उन्होंने इसका टाइटल ट्रैक और दो अन्य गाने धूप चिक और बंजारे लिखे और बनाए। रफ्तार की संपत्ति। रफ्तार अपने प्रत्येक गाने के लिए दो लाख से लेकर चार लाख रुपए तक फीस चार्ज करते हैं।